हे आमी, जैसा कि पिछले एपिसोड में पूजा कहती है कि अगर तुम्हें मुझसे मिलना हो तो तुम जैक अंकल के रेस्टोरेंट पर आकर मुझसे मिल सकते हो या उनसे मेरे बारे में पूछ सकते हो। और वह यह कहकर वहां से चली जाती है और jungkook उसे देखता ही रह जाता है। तो वो ऐसे ही दिन बीतते रहते हैं और जब भी पूजा और jungkook को मिलना होता है तो जैक के रेस्टोरेंट पर मिलते हैं। पूजा उसे तलवारबाजी, घुड़सवारी और फुटबॉल जैसे बहुत सारे गेम सिखाती है और बहुत सारी खूब मस्ती करते हैं। ऐसे ही jungkook अपने डिप्रेशन से भी बाहर आ रहा होता है, वह डांस में भी अच्छा हो जाता है। एक दिन jungkook और पूजा दोनों बैठे हुए थे तो jungkook कहता है, तुम ये गले में जो लॉकेट पहने हो रहती हो, तुम क्या कभी इसे उतारते नहीं हो? तभी पूजा कहती है, ये लॉकेट मेरी माँ का है, मतलब मैं मेरी माँ से इतनी दूर हूँ तो इसलिए मैं इसे हमेशा ही पहने रहती हूँ क्योंकि इसमें मेरी माँ की फ़ोटो है। मैं अपनी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, बहुत ज़्यादा। और पूजा कहती है कि इस लॉकेट में जीपीएस ट्रैक यानी कि ये सैटेलाइट से कनेक्टेड है, अगर ये कभी चोरी भी हो जाता है ना तो भी मैं इसे आसानी से ढूंढ सकती हूँ। वैसे तो ये चोरी हो नहीं सकता क्योंकि ये कोई सोने से नहीं बना हुआ है, लोहे की चैन है इसमें, ऐसा कुछ नहीं कि चोरी हो जाए, लेकिन फिर भी अगर ये कहीं गिर जाए या चोरी हो जाए तो मैं इसे आसानी से ढूंढ सकती हूँ। और इसमें मेरी माँ की फ़ोटो है। दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त हो जाते हैं, एक साथ कई बार कैफ़े में जाते हैं, घूमते हैं फिरते हैं, मस्ती करते हैं और दोनों ही अपने अपने क्लासेस में बिजी भी रहते हैं। और एक दिन jungkook जैक के रेस्टोरेंट पर आता है और कहता है, जैक अंकल पूजा कहाँ है, जल्दी बुलाइए उसे। तो जैक कहता है, बेटा आज तो वो नहीं आई। jungkook कहता है, क्या नहीं आई? वैसे तो मेरे आने से पहले वो इस टाइम आ ही जाती है चार बजे। जैक कहता है, हाँ आ जाती पर आज नहीं आई है बेटा। jungkook कहता है, अच्छा। तभी जैक कहता है, कोई बात नहीं, मैं उसके अकेडमी फ़ोन करके पूछता हूँ। जैक जैसे ही पूजा की अकेडमी में फ़ोन करता है तो वहाँ से एक लड़की की आवाज़ आती है और वह कहती है कि पूजा नाम की लड़की तो यहाँ कोई है ही नहीं। तो जैक कहता है, ये कैसे हो सकता है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तभी jungkook कहता है तभी jungkook कहता है, क्या हुआ जैक अंकल? तो जैक कहता है कि ये तो बता रहे हैं कि पूजा नाम की लड़की यहाँ है ही नहीं। तो jungkook कहता है, क्या, ये क्या ये क्या बोल रहे हैं? जैक कहता है, ये ऐसे ही बता रहे हैं बेटा। फिर jungkook और जैक दोनों ही पूजा के अकेडमी जाते हैं और वहाँ का मैनेजर उन्हें बताता है, जब भी कोई स्टूडेंट हमारे यहाँ से स्टडी कर कर वापस जाता है तो उसकी पूरी डिटेल हमारे ऊपर हाई कम्युनिटी को दी जाती है और चाहे वो सेलिब्रिटी हो या कोई आम इंसान, हम उसकी इंफॉर्मेशन किसी को नहीं दे सकते। जैसे ही वो यहाँ से अपनी कोचिंग पूरी करके जाता है, उसके साथ उसकी डिटेल को भी इरेजर कर दिया जाता है और उसकी मेन डिटेल हाई कम्युनिटी के पास होती है। जंगकुक और जैक बहुत जिद करते हैं वहाँ से, लेकिन उन्हें कुछ नहीं मिलता और वो वापस आ जाते हैं। तो जंगकुक बहुत परेशान होता है। तो जैक कहता है, तुम परेशान मत हो बेटा, अगर पूजा यहीं होगी ना तो कल मेरे अगर पूजा यहीं होगी ना तो वो एक बार तो मेरे रेस्टोरेंट पर चाय पीने के लिए ज़रूर आएगी और तुम चिंता मत करो। जंगकुक उस रात ना तो सो पाया, ना ही खा पाया और ना ही सुबह उसका क्लास में या फिर डांस प्रैक्टिस में उसका मन था। वो जैसे तैसे वो जैसे तैसे कर कर टाइम निकाल कर जैक के रेस्टोरेंट पर पहुंचता है और पूछता है, क्या पूजा आई अंकल, क्या पूजा आई अंकल? तो जैक कहता नहीं बेटा, वो नहीं आई। तो जंगकुक बहुत परेशान हो जाता और एक चेयर पर बैठ जाता है। चौबीस घंटे हो जाते हैं और जंगकुक उसी चेयर पर बैठा बैठा कई बार रोता है और कई बार दरवाजे की तरफ देखता है। इस तरह देख रहा था जैसे कि उसे लगे कि अभी पूजा आएगी, लेकिन चौबीस घंटे बीत जाते हैं। तो जैक कहता है, कोई बात नहीं बेटा, उसने कहा था ना अगर किस्मत में तुम्हारा मिलना होगा तो एक दिन न एक दिन तुम जरूर मिलोगे। तभी जंगकुक इमोशनल हो जाता है और वह अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता और रोने लग जाता है। ऐसे कैसे कर सकती हो मेरे साथ, मैं तो उसे खुद बताने के लिए आया था कि मैं तीन दिन बाद कोरिया वापस जा रहा हूँ और वो मुझे बिना बताए कैसे जा सकती है, मैं उसे शुक्रिया भी नहीं कर पाया।